shivpuri जिले के चकरामपुर गांव में 17 नवंबर शुक्रवार को मतदान के बाद दो गुटों में कुशवाहा और भदौरिया परिवार में खूनी संघर्ष हो गया। इस खूनी संघर्ष में भदौरिया परिवार के तीन लोगों की इलाज के दौरान शनिवार को ग्वालियर में मौत हो गई, जबकि कुशवाहा पक्ष के एक युवक को गोली लगी है, जिसका ग्वालियर में इलाज कराया जा रहा है। पुलिस ने इस मामले में दोनों ही पक्षों पर बलवा और हत्या के प्रयास का क्रॉस मामला दर्ज कर लिया था, लेकिन इलाज के दौरान एक पक्ष के तीन लोगों की मौत के बाद और नरवर पुलिस थाने के सामने सड़क पर क्षत्रिय समाज द्वारा किए गए प्रदर्शन के बाद हरकत में आए प्रशासन ने शनिवार की देर शाम आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाकर जमींदोज करने की कार्रवाई को अंजाम देकर पीड़ित पक्ष के आक्रोश को कम करने की कोशिश की है। बुलडोजर कार्रवाई के दौरान प्रशासन द्वारा चकरामपुर में आरोपियों के तीन मकानों को जमींदोज किया गया है। वहीं इस हत्याकांड में शामिल पांच आरोपियों को भी पुलिस ने शनिवार की देर शाम गिरफ्तार कर लिया है। यहाँ आपको बता दें कि shivpuri जिले के चकरामपुर में 17 नवंबर शुक्रवार को मतदान समाप्ति के बाद दो गुटों में खूनी संघर्ष हो गया था, जिसमें एक पक्ष के आधा दर्जन से करीब लोग घायल हो गए थे। वहीं जिनमें से शनिवार को इलाज के दौरान ग्वालियर में तीन लोगों ने दम तोड़ दिया था। बताया जा रहा है कि मृतकों में एक बीजेपी का पोलिंग एजेंट लक्ष्मण सिंह भदौरिया भी शामिल है। वहीं इस खूनी संघर्ष में भदौरिया परिवार की एक महिला आशा देवी भदौरिया और आशा देवी के भतीजे हिमांशु सेंगर की मौत हो गई है।